Hi everyone, this is Pawan Sharma. एक सीरीज शुरू किया था हमने आपके साथ में, पोर्टफोलियो वाला सीरीज जो फर्स्ट ऑफ जैन से हमने शुरू किया है। अभी तक उसमें हमने सिर्फ एट Videos कवर किए हैं, मतलब एट वीक्स को हमने कवर किया है। लास्ट जो वीक था हमारा, मतलब लास्ट वीक में अभी तक हमने नो न्यू एडिशन रखा है। नो एडिशन का मतलब ना तो हमने कोई नया एंट्री लिया है, ना ही किसी पुराने स्टॉक से हमने एग्जिट किया है। याद रखिएगा, ये सीरीज आप लोगों के लिए शुरू की है। कोई भी इस हमारे पोर्टफोलियो में चेंज आएगा, मैं डेफिनेटली पहले आपको अपडेट करूंगा, तभी उसमें चेंज रहेगा। हाँ, थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है कि पाँच दस मिनट बाद आपको जो अपडेट मिले, क्योंकि पहले मैं चेक करूंगा क्योंकि अचानक कोई ऐसा न्यूज़ तो नहीं आ गया तो, लेकिन बिना बताए इसमें मैं चेंजेस नहीं करूंगा, इस बात का ट्रस्ट रखिएगा। दूसरी बात देखिए, मार्केट कभी भी इस डायरेक्शन में ऐसे राइज नहीं करती है। मार्केट पहले ऊपर जाएगा, नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, तो मार्केट ऐसे जिगजैग मूवमेंट में ही हमेशा राइज करती है। तो इस टाइम हम यहाँ पर खड़े हैं, जब मार्केट नीचे आएगी, वापस से हमें एंट्री मिलेगी, तब हम दोबारा एंट्री लेंगे। हमारे पास कैश है भाई, लेकिन ज़रूरी तो नहीं ना कि उस कैश को हमें इन्वेस्ट करना ही करना है। राइट अपॉर्चुनिटी का वेट कीजिए, राइट स्टॉक का वेट कीजिए, और जब सही मायने में आपके सामने सही स्टॉक है, हम तभी उसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करेंगे। कोई स्टॉक अगर हमारा परफॉर्म नहीं कर रहा, हम उस स्टॉक से निकल जाएंगे। तो अगर आपको इस सीरीज को फॉलो करना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइएगा, प्लेलिस्ट में, और जब आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, जैसे अगर मैं आपको यहाँ पर वापस आता हूँ, अगर आप हमारे प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाने के बाद में एक गोल्डन रूल्स का सीरीज़ है, यहाँ पर इसको आप क्लिक कीजिएगा। नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो जो भी नई वीडियो ऐड होगा आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अगर हम लास्ट बात करें, लास्ट एक ही हमने स्टॉक से अपना प्रॉफिट बुक किया था, हालांकि ये मैंने आपको अपडेट नहीं किया था, ये मैंने अपने लिए रखा हुआ था, that was only Yes Bank, otherwise पूरा पूरा पोर्टफोलियो सेम है। तो अगर हम फर्स्ट जैन से चेक करेंगे तो फर्स्ट जैन, और अगर हम अब बात करते हैं सेवेंथ मार्च तक, सो सेवेंथ मार्च के बाद में confirm and just get report. If you look at here, हमने अभी तक वन लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड, इसका मतलब कोई नया अपडेशन नहीं किया है। और जो लास्ट अपडेट हुआ है देखिए, वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब को हुआ है। इससे पहले मैंने भी कोई अपडेट नहीं किया है, मतलब जो हमारा पोर्टफोलियो था वो एज इट इज़ है। तो ये चीज़ आपको यहाँ दिख जाएगी। तो आप ट्रस्ट रखिएगा कि कोई भी नया अपडेट आएगा मैं पहले आपके साथ डेफिनेटली शेयर करूंगा। करंट सिचुएशन की बात करते हैं तो करंट सिचुएशन में अभी मेरे पास में ये पोर्टफोलियो में फोर्टी सिक्स थाउजेंड का ये अभी करंट लॉस चल रहा है। इनफैक्ट आज थोड़ा बहुत रिकवरी हुआ है, अदरवाइज ये फिफ्टी थाउजेंड के आसपास चल रहा था। ये जो आप देख रहे हैं ना minus six percent, minus six point zero one, यहाँ पर मेरा फुल कैश मैंने फुल कैश मैंने डिप्लॉय नहीं किया हुआ है। अभी मैं कैश मेरे पास में अवेलेबल है, अराउंड फोर लाख रुपीज़ का कैश अभी बचा हुआ है। जितना हमने इन्वेस्ट किया था आप देख ही रहे हैं, उसमें से लॉस चल रहा है। ये जिसको कहते हैं, इस वाले पार्ट को कहते हैं ड्रॉ डाउन। ड्रॉ डाउन इसका मतलब ये होता है कि जब हमारा, मतलब हमारे पास अच्छे स्टॉक हैं तो पीक से जब मार्केट हमारे इन्वेस्टमेंट वाला पोर्टफोलियो पीक से नीचे आता है तो कितने नीचे तक आ सकता है, उसको ड्रॉ डाउन कहते हैं। आइडियली हम इसको आराम से कवर कर सकते हैं, दस पंद्रह परसेंट तक कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और बीच में ऐसा नहीं है कि हम स्टॉक बिल्कुल नहीं लेंगे, लेकिन इनफैक्ट मैं आपको कल के लिए मैं ढूंढ भी रहा था इस बात के लिए। कल मैंने पूरा मूड बना लिया था कि मैं आपके साथ में कुछ शेयर जो है स्टॉक शेयर करूंगा, लेकिन हुआ क्या, ये मेरे पास में कुछ लिस्ट हैं, अगर आप देखेंगे ये कुछ लिस्ट है हमारे पास में। ये रहा index, intraday, list one, list two, swing, portfolio, मतलब डिफरेंट डिफरेंट लिस्ट बना रखी है मैंने अपने हिसाब से। तो मैंने क्या किया, मैंने पहले लिस्ट वन में देखा, ट्रस्ट कीजिएगा कल ऑलमोस्ट मैं कह रहा हूँ सिर्फ फाइनेंशियल को छोड़ के 80% स्टॉक रेड में थे। लगातार इसको मैं चेक कर रहा था, रेड रेड रेड, लगातार रेड, मतलब इतना कैसे हो सकता है यार कि पूरा पूरा मार्केट रेड में हो गया। उसके बाद मैंने लिस्ट टू देखा, ये भी कंप्लीटली रेड चल रहा था, तो हिम्मत नहीं हुआ। जब स्टॉक परफॉर्म करेगा तभी तो स्टेट बनता है ना। अब ज़बरदस्ती सिर्फ ये बताने के लिए कि यार I can give you stocks और आपका लॉस हो, वो मेरा इरादा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमारा मोटिव पैसे कमाना है, गंवाना नहीं। तो आप इस बात को ये देखिएगा, वापस से पोर्टफोलियो वाले में भी आज तो पूरा पूरा ग्रीन है। कल यहाँ पर सारे के सारे देखिए, अगर मैं ऑल कार्गो दिखाता हूँ यहाँ पर आपको, ये अगर मैं इसको थोड़ा सा हटा लेता हूँ, ठीक है, और मैं दिखाता हूँ, देखिएगा ये मैंने कुछ ऑल उगार शुगर को देखिएगा लगातार गिर रहा है। इनफैक्ट मैंने इसको यहाँ पिक किया था कि थोड़ा सा पुश मिल रहा है, तो तीन दिन से लगातार गिरा तो हमारा कोई स्टॉक नहीं बना। ऑल कार्गो देखिए, यहाँ पर मैंने इसको पिक किया था ब्रेकआउट के लिए 88 के आसपास, लेकिन 88 से देखेंगे तो ये आपका सिक्स परसेंट डाउन है, तो कोई स्टॉक नहीं बनता, जबकि ये सारे स्टॉक्स मैंने आपके लिए ही पिक किए थे। नेशनल एल्यूमिनियम भी डाउन है, सुवेन देखिएगा वहीं पे ट्रेड कर रहा है, तो आपके लिए ये सारे स्टॉक्स अवेलेबल हैं। हाँ, हो सकता है मैं अब जो नया एनालिसिस करूंगा उसमें कुछ अच्छे स्टॉक्स आपके लिए दूंगा, इनको मैं इनमें से एक दो स्टॉक को मैं हटा दूंगा। जैसे मुझे लग रहा है कि उगार शुगर में थोड़ा सा और डाउन जा सकता है, ऑल कार्गो में I could say नहीं बन रही बात, नेशनल एल्यूमिनियम को भी मैं थोड़ा सा अभी डाउन कर सकता हूँ, हटा दिया मैंने, सुवेन को भी मैंने हटा रहा हूँ इस वक्त।
और अगर हम उगार को कहें, ये भी मैं सोच सकता हूँ, नहीं यार इसको भी हटा देते हैं। So keeping all these things in mind, अभी इनमें से कुछ हम अपडेट करेंगे और जो भी नया अपडेट आएगा वो मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करूंगा। So as of now just to update you कि आपको ये ना लगे कि हम इसको आपको साथ चीट कर रहे हैं, नहीं, just to update you on this, अभी हमने कोई नया ट्रेड एग्जीक्यूट बिल्कुल नहीं किया है, ना ही कोई नया एडिशन है आपके लिए, ना ही कोई हमारे पास में। देखिएगा Ratan power, Suzlon, Yes bank, Yes bank में मैंने कम कर दिए हैं, जोमेटो ऑलरेडी चल रहा है, I R D A, Renuka, B P L, A T G L, H D F C bank, Motherson Sumi, सब वही स्टॉक हैं जो लास्ट आपके साथ में हमने शेयर किए थे। थोड़ा सा और टाइम दीजिएगा और definitely I will update you on this one, और जल्दी ही फिर से इसको ग्रो करना शुरू करेंगे। तब तक is best to sit on cash. और अगर अभी तक आपने इसको फॉलो करना शुरू नहीं किया, पुरानी वीडियो पे जोर मत दीजिएगा, जो नए एडिशन होंगे वहां से आपको शुरू करना है। और इस सीरीज का जो टारगेट है वो है टू डबल our money, ठीक है, कि हम स्टॉक मार्केट में अपने पैसे को कैसे डबल कर सकते हैं। आपकी एक्सपेक्टेशन सेट हो जाएगी, जो बड़े-बड़े वादे करते हैं, बड़े-बड़े झूठ बोलते हैं, वो समझ में आ जाएगा आपको कि भाई इतना आसान भी नहीं है, ये पैसा कमाना बहुत मुश्किल काम है, और वो भी स्टॉक मार्केट से तो और भी मुश्किल है। दूसरों की जेब से पैसा खींच के लेना बहुत मुश्किल होता है। सो स्टे ट्यून्ड और, अ, जल्दी मैं इसमें अपडेट करूंगा आपको, और तब तक के लिए take care guys, have a nice day, bye bye.